बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम आपको अपनी प्यारी सी एक सब्सक्राइबर की फरमाइश पे मोबाइल कवर बनाना बताएंगे, जो कि बहुत ही क्यूट हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिए। चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। Two point five M M crochet hook है और थ्री प्लाई हमारी वूल है। सबसे पहले हमें स्लिप नोट लगानी है इस तरीके से। इसके बाद काउंट करते हुए इसमें आपको अठारह चेन बेसिक जो है वो बना लेनी है। ओके, कंप्लीट करने के बाद हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे हमने अठारह चेन कंप्लीट कर ली है। अब हम आपको माप करके दिखाते हैं कि कितना सेंटीमीटर हमने इसको बेसिक चेन को लॉन्ग रखा है। या फिर आप अपने मोबाइल के अकॉर्डिंग भी इसकी जो चैन की विड्थ है वो रख सकते हो। साढ़े आठ सेंटीमीटर हमने इसको लॉन्ग रखा है। ओके, अब इसके बाद हमें एक चैन एक्स्ट्रा बनानी है। एक चैन हमें एक्स्ट्रा बनानी है इस तरीके से। इसके बाद दो चैन आपको स्किप करके थर्ड वाली चेन में सिंगल क्रोशा बनाना है। बिना बल के आपको क्रोशा डालना है थर्ड वाली चेन में इस तरीके से। अब दो फंदे हैं हमारे पास क्रोशा में, दोनों को एक साथ ही आपने ओवर कर लेना है तो सिंगल क्रोशा कंप्लीट हो जाएगा। नेक्स्ट वाली चेन में भी सेम तरीके से हमें बिना बल के क्रोशा डालते हुए सिंगल क्रोशा के जो लुप्स हैं वो बनाते जाना है। ओके, सिंगल क्रोशा की हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो चुकी है। अब लास्ट का जो हमारा सिंगल क्रोशा है ना, सेम स्टिच में एक और सिंगल क्रोशा हमें बनाना है, यानी हमें साइड से एक सिंगल क्रोशा इंक्रीज़ करना है। इसके बाद देखिए जितना भी आपके पास सिंगल क्रोशा की स्टिच हैं, सेकंड साइड पे भी वैसे ही आपको सेम तरीके से बना लेनी है। ओके, हर स्टिच में डालेंगे बिना बल के और सिंगल क्रोशा सेम हम बनाते हुए सेकंड साइड को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। दोनों साइड से हमने सिंगल क्रोशा की रो बना ली है। आप देखें दो चैन जो हमने स्किप की थी ना, उसकी सेकंड वाली चेन में स्लिप स्टिच से हमने इस रो को लॉक कर लेना है इस तरीके से। स्लिप स्टिच से लॉक करने के बाद हमें तीन चैन बनानी है, वन टू थ्री। अब हमें क्रोशा के ऊपर बल लगा के नेक्स्ट वाले स्टिच में डिज़ाइन डालना है इस तरीके से। पीछे वाले थ्रेड को लेंगे और लंबाई की शेप में हमें लुप्स लेना है। अब इसको ओवर नहीं करना, ठीक है। फिर से बल लगा के क्रोशा के ऊपर दो स्टिच आपको स्किप करके थर्ड वाले में सेम तरीके से अपना जो लुप्स है वो इस तरीके से लेना है क्रोशा में। अब देखिए हमारे पास छः फंदे हैं, छः फंदों को एक ही साथ अपने ओवर करके इसको बंद कर लेना है।
अब बीच में जो दो स्टिच हमने स्किप किए हैं पीछे की साइड क्रोशा को लेते हुए हम इसमें दो डबल क्रोशा के जो लुप्स हैं वो बना लेंगे। बहुत ही प्यारा सा ये स्टिच है, इसको बनाना भी आसान है, बिगनर्स भी इसको जो है इंशाल्लाह इजीली बना सकेंगे। बस आपको थोड़ा सा ध्यान लगा के वीडियो को देखना होता है। अब हमें इसका सेकंड डिज़ाइन बनाना है तो क्रोशा के ऊपर बल लगा के यहाँ पे डालेंगे। जहाँ पे हमने फर्स्ट वाले डिज़ाइन की पेटल्स को बनाया है ना, सेम उसी स्टिच में डालेंगे और लुप्स लेंगे। दो स्टिच सेम तरीके से आपको स्किप करके थर्ड वाले में अपना लुप्स लेना है। आप इन सारे फंदों को एक ही साथ अपने ओवर करने के बाद बंद कर लेना है। फिर क्रोशे के ऊपर बल लगा के पीछे की साइड लेते हुए क्रोशा को इन दो छोड़े हुए स्टिच में डबल क्रोशा के दो ही लुप्स आपको बना के कंप्लीट करनी है। बहुत सादा सा ये डिज़ाइन है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से हम आपको यहाँ पे जो है गाइड कर रहे हैं, ठीक है। फिर से क्रोशा के ऊपर बल लगाएंगे, सेम स्टिच में डालेंगे, दो स्टिच आपको स्किप करनी है और थर्ड वाले में सेम तरीके से लुप्स लेना है। अब इसको बंद करेंगे और जो दो हमने स्टिच छोड़ी हैं इसमें पीछे की साइड आपको दो ही डबल क्रोशा के जो लुप्स हैं वो बना लेनी है इस तरीके से। ओके, सेम तरीके से हम इस रो को पूरा बना लेंगे और साइड से किस तरीके से हम डिज़ाइन डालेंगे ये हम आपको दिखाते हैं बनाने के बाद। पहले हम इस रो को पूरा बना लेंगे, ठीक है। अब हमें साइड से किस तरीके से डिज़ाइन डालना है ये हम आपको बताते हैं। पहले सेम स्टिच में आपको लुप्स लेना है, फिर दो स्टिच स्किप करके देखिए वन टू, दो स्टिच स्किप करके थर्ड वाले में हमें सेम तरीके से अपना लुप्स जो है वो क्रोशा में लंबाई की शेप में इस तरीके से लेना है। अब सारे फंदे एक साथ ओवर करने के बाद जो दो लुप्स हमने स्किप किए हैं पीछे की साइड पे आपको दो डबल क्रोशा बना लेनी है। बहुत ही यूनिक आइडिया है, आप अपने लिए बनाएं, किसी को गिफ्ट करने के लिए बना सकते हो या फिर आप बना के इसको सेल भी कर सकते हो। बहुत ही खूबसूरत सा इसका ये पैटर्न है और बिल्कुल न्यू डिज़ाइन है, ठीक है। तो डिज़ाइन तो सेम एक सा ही बनेगा, इसमें कोई चेंज नहीं है, ना तो फंदे आपको बढ़ाने हैं और ना ही कम करनी है, ठीक है। हर डिज़ाइन के ऊपर आपको सेम तरीके से डिज़ाइन ही बनाना है। और सेकंड साइड पे हमें किस तरीके से डिज़ाइन डालना है, यहाँ पे देखिए दो स्टिच आपको स्किप करने हैं और जहाँ पे हमने डिज़ाइन स्टार्ट किया है ना सेम स्टिच में यहाँ पे डाल के अब सारे फंदे एक साथ ओवर करने के बाद इसको बंद करेंगे और रिपीट हमें दो डबल क्रोशा पीछे की साइड पे बना लेनी है, ठीक है। बनाने के बाद हम इस रो को लॉक करेंगे। तो थोड़ा सा इस पॉइंट पे आपको ध्यान से देखना है, ओके।
दो डबल क्रोशिया कंप्लीट करने के बाद अब हमें इस रो को लॉक किस तरीके से करना है। देखिए फर्स्ट वाला जो हमारा डिज़ाइन है सेंटर में डालेंगे और स्लिप स्टिच से फर्स्ट रो को लॉक करेंगे। लॉक करने के बाद हमें थ्री चेन्स लेनी है और सेम स्टिच में जहाँ पे हमने स्लिप स्टिच किया ना, सेम स्टिच में हम डिज़ाइन का लुप्स लेंगे और दो स्टिच आपको स्किप करने हैं रिपीट। और सेकंड जो डिज़ाइन है उसके सेंटर में हम लुप्स लेंगे। सारे फंदे एक साथ ओवर करने के बाद जो दो हमने अपने डबल क्रोशिया स्किप किए हैं इसके ऊपर सेम हमें डबल क्रोशिया के ही लुप्स बना के कंप्लीट कर लेने हैं। ठीक है, आप देखिए यहाँ पे सेंटर में डिज़ाइन के डालेंगे क्रोशिया, लुप्स लेंगे, दो डबल क्रोशिया आपको पीछे की साइड के जो दिख रहे हैं आपने छोड़ के नेक्स्ट डिज़ाइन में अपना लुप्स लेना है। अब इन छोड़े हुए डबल क्रोशिया को पीछे की साइड पे सेम तरीके से हम डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बना के कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, इस तरीके से कुछ हमारे डिज़ाइन की जो शेप है वो बन के आएगी। और इसमें जो डिज़ाइन है वो फ्लावर डिज़ाइन भी लगता है, छोटे-छोटे फूल बन के आ रहे हैं। तो आपने इस तरीके से बनाते हुए जो है सेकंड रो को सेम तरीके से लॉक कर लेना है। फिर हमें रिपीट थ्री चेन्स लेनी है, सेम स्टिच में जो है अपना लुप्स लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो डिज़ाइन है इसके सेंटर में भी हमें लुप्स लेना है, सारे फंदे एक साथ ओवर करनी है और फिर आपको दो डबल क्रोशिया के ऊपर छोड़े हुए दो डबल क्रोशिया के ऊपर सेम तरीके से डबल क्रोशिया ही बना के कंप्लीट करने हैं। सेम तरीके से बनाते हुए हम इसकी चार से पाँच रो और बना के आपको दिखाते हैं। यहाँ पे हमने छः रो बना ली हैं। आप देखें साइड से एक डिज़ाइन हम और बना लेते हैं ताकि जो बिगनर्स हैं अगर आपको समझने में थोड़ी सी भी दिक्कत हो रही है तो आप आराम से इसको देख के समझ सकें। ठीक है, जहाँ से हमने अपनी रो स्टार्ट की होती है ना, लास्ट में भी सेम हमें उसी स्टिच में अपना जो लास्ट का डिज़ाइन है वो कंप्लीट करना होता है इस तरीके से। आप देखें पीछे की साइड पे पहले दो डबल क्रोशिया बना के ऊपर की साइड ये आपको डिज़ाइन दिख रहा है ना, लास्ट का जो डिज़ाइन हमने कंप्लीट कर लिया, इससे ऊपर का जो डिज़ाइन है उसमें आपको जो है स्लिप स्टिच से रो को लॉक करना होता है।
सेम तरीके से आपको अपने मोबाइल के अकॉर्डिंग इसकी जो लेंथ है वो बना लेनी है, कम या ज़्यादा। हम आपको कंप्लीट करने के बाद इसका प्यारा सा लुक दिखाते हैं। तो क्यूट सा हमारा Crochet Mobile Pouch कंप्लीट हो चुका है। और फ्रेंड्स ये हमने ऊपर की साइड जो तीन रो सिंगल क्रोशिया की और बटन होल बनाया है, तो गलती से हमारी ये वीडियो का जो क्लिप है वो डिलीट हो चुका है हमसे, तो इस वजह से वीडियो में हमने इसको नहीं डाला। बट जिन लोगों को मुश्किल लगे तीन रो सिंगल क्रोशिया की बनाते हुए और इसमें बटन होल किस तरीके से बनेगा, तो हम दूसरी वीडियो जो सेम तरीके से हमने ऊपर की साइड की तीन रो सिंगल क्रोशिया की बनाई है और बटन होल भी बनाया है, तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।